Hello everyone, welcome back to our channel Bond of Learning. आज हम इस वीडियो में क्लास सेकंड के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए मैथ्स के एक वर्कशीट देखने वाले हैं। तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. देखिए, सबसे पहले जो क्वेश्चन है वो है हमारा व्हाट कम्स आफ्टर। तो आफ्टर का मतलब बच्चों को पता होता है, आफ्टर का मतलब होता है बाद में क्या आएगा। तो जो पहला नंबर है दैट इज़ 454, 454 के बाद में आता है 455, तो आपको वो फिल करना है। देन 899, तो उसके बाद आएगा 900, ओके। देन 612, तो उसके बाद आएगा 613। ये अलग-अलग शेप्स बनाए हुए हैं, आपको इनको देख के कंफ्यूज नहीं होना है, आपको जो आंसर है वही लिखना है। 332, then 333, 100, then 101, 101, 549, 550, ठीक है, ओके। अब इसमें है 267, यहाँ लिखना है 268, ओके। तो आफ्टर पूछा है तो बाद वाला लिखेंगे। अगर इसी क्वेश्चन को बिफोर में पूछ लेते हैं आपसे तो जस्ट इसके पहले वाला नंबर आपको लिखना होगा, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कंप्लीट द सीरीज। आपको एक सीरीज दी हुई है नंबर्स की, इस सीरीज को पूरा कंप्लीट करना है, कहाँ तक, जहाँ तक ये ख़त्म ना हो जाए। जैसे नाइन, नाइन हंड्रेड नाइन्टी, यहाँ लिखेंगे ninety one, nine hundred ninety one, nine hundred ninety two, nine hundred ninety three, nine hundred ninety four, nine hundred ninety five and nine hundred ninety six. इस तरीके से आपको ये 996 तक लिखकर सीरीज़ को कंप्लीट करना है। Then move to the second one, 133, इसको भी 134, 135, 136, 137, इस तरीके से कंप्लीट करना है। सिमिलरली आपको ये जो बाद वाली दो सीरीज़ हैं ये करनी है। ये एक काउंटिंग ही है, काउंटिंग पैटर्न ही है, इसलिए इसको आप खुद करेंगे, ये हार्ड नहीं है, ओके। आप इसे आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है shade two coins worth 70 paise, ठीक है। ये बहुत सारे कॉइन हैं, 1 2 3 4 5 कॉइन्स हैं आपके पास। इसमें से उन दो कॉइन्स को आपको शेड कर देना है जिनकी वैल्यू कितनी होगी, 70 पाइस होगी। तो कोई भी दो कर सकते हो आप, ठीक है। तो कोई भी दो कौन से करेंगे, हम करेंगे 20 का अगर हम कर देते हैं शेड, ओके, एंड देन हम कर देते हैं 50 को, ठीक है। तो 20 और 50 जब हम दोनों शेड करेंगे ना तो हमारा 70 पाइस बन जाएगा। Similarly, uh, shade 3 coins worth rupees 5। अब 5 रुपीज़ बनने चाहिए, तो 5 रुपीज़ क्या कैसे बनेंगे, हम 3 कौन से सिक्के इसमें से शेड करेंगे, रुपीज़ 2, रुपीज़ 2 एंड रुपीज़ 1, ऐसे शेड कर देंगे, कलर कर देंगे तो रुपीज़ 5 बन जाएंगे। Shade 4 coins worth rupees 10, जो 10 रुपी है उसके लिए हमें 4 कॉइन्स करने हैं, ठीक है। तो 4 कॉइन्स करने हैं 10 के लिए, तो हम क्या कर सकते हैं इसमें, हम करेंगे रुपीज़ 5, ठीक है, and rupees two, rupees two and rupee one. तो एक, दो, तीन और चार, हमारे फोर कॉइन्स भी हो गए और रुपीज़ भी हमारे टेन हो गए, फाइव ये वाले और फाइव ये तीनों मिलकर। ठीक है, इस तरीके से आपको ये वाला क्वेश्चन करना है। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कन्वर्ट रुपीज़ इनटू पाइस। पैसे में आपको बदलना है रुपीज़ को, तो आपको बेसिकली पता होना चाहिए कि वन जो रुपी होता है उसमें कितने पाइस होते हैं, उसमें हंड्रेड पाइस होते हैं। अगर आपको ये पता है तो आप उसको आसानी से चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो रुपीज़ टेन में कितने पाइस होंगे, एक में अगर टेन हो, हंड्रेड होते हैं तो टेन में कितने हो जाएंगे, one zero zero and zero, one thousand paise. Okay, पैसे हो जाएंगे। ट्वेंटी फाइव में भी आपको क्या कर देना है, जितने भी नंबर होंगे उनको आपको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना है। इसका एक सिंपल सा जो फार्मूला है वो यही है कि आपको जितने भी वैल्यू दी है उसको आप मल्टीप्लाई कर दो विद हंड्रेड। ओके, तो आप आसानी से इसको कर सकते हो। लाइक अगर हम एक एग्जांपल देखें, यहाँ पे ट्वेंटी फाइव दिया है तो ट्वेंटी फाइव में कितने पैसे होंगे, twenty five multiplied by hundred, तो कितना आ जाएगा, टू फाइव ज़ीरो ज़ीरो। और, और भी शॉर्ट में करना चाहते हो, बिल्कुल मल्टीप्लाइकेशन भी नहीं करना है, तो फोर्टीन दिया है उसमें कितने पैसे हैं, तो दो ज़ीरो आगे लगा के सिंपली, क्योंकि हंड्रेड होते हैं, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड करने से दो ज़ीरो आगे लग जाते हैं उस नंबर के। सेवन है तो सेवन हंड्रेड। ठीक है, इसी तरीके से ये भी एक सिंपल मेथड है, इससे आप कर सकते हो। पर आपको बेसिक नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है कि आपको पता होना चाहिए कि वन रुपीज़ में हंड्रेड पाइस होते हैं। Then move to the next question. Next question we have that is of solve. Twenty five paise को आपको प्लस करना है, है किसमें, टेन जो आपके पाइस हैं उसमें। ठीक है, तो ये सिंपली प्लस और माइनस के क्वेश्चंस हैं, इसमें आपको सिर्फ रुपीज़ और इनका ध्यान रखना है। जहाँ रुपीज़ का सिंबल है वहाँ हम रुपीज़ लिखेंगे, जहाँ पैसों का है वहाँ हम पाइस लिखेंगे। ये सिंपली एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन है। ठीक है, जैसे पहले में आप देखिए कि फाइव, अ, में ज़ीरो प्लस करेंगे तो फाइव आ जाएगा and two plus one three, तो थर्टी फाइव पाइस। ओके, आपको साइन देखना है, इसमें प्लस करना है, इसमें हमें सेकंड वाला जो है इसमें माइनस है तो हमें इसको fifty five paise minus ten paise करते हैं तो फाइव का फाइव एंड फोर, तो फोर्टी फोर पाइस आ जाएगा आंसर। इस तरीके से आपको ये कर देना है। नेक्स्ट में आपको यहाँ जो सॉल्व करना है, जैसे पहले पाइस करते हैं, फाइव, अ, फाइव एंड माइनस है ये, तो फाइव में से ज़ीरो निकालेंगे zero, two minus one one, ठीक है, ये तो हो गए पाइस। एंड रुपीज़ कितने हैं, five minus zero five and three minus one two, तो twenty five rupees and ten paise, इस तरीके से आंसर करना है। नेक्स्ट आप देखिए, write the total money, write the total amount with the symbol. Symbol का मतलब है आपको ये रुपी सिंबल भी यूज़ करना है। हम क्या करते हैं कि जब सॉल्व करते हैं तो सिर्फ ओनली नंबर्स लिख देते हैं, तो उसके नंबर कटेंगे, आपको सिंबल ज़रूर लगाना है। Rahul has three ten notes and five notes. Rahul के पास तीन नोट हैं, वो किसके हैं, टेन के हैं, और एक जो है वो फाइव का है। तो आपको टोटल मनी बतानी है कि राहुल के पास कितनी है। टेन नोट्स जो हमारे पास हैं, सॉरी थ्री नोट्स जो टेन टेन के हैं, that is equals to thirty. Thirty में फाइव ऐड कर देंगे, it will become thirty five rupees, ठीक है, ये थर्टी फाइव रुपीज़ बन जाएगा। Charu has five one rupee note, five तो है वन रुपी नोट, तो फाइव वन रुपी नोट का मतलब कितने हैं, फाइव रुपीज़ हैं। And two rupees ten notes, दो कितने हैं, टेन के, तो दो टेन के हैं मतलब ट्वेंटी, और पहले फाइव थे तो बन जाएंगे ट्वेंटी फाइव रुपीज़। ओके, इसी तरीके से तन्मय है six twenty notes and one two notes, ठीक है, तो सिक्स नोट है ट्वेंटी के, तो आप इसको मल्टीप्लाई करके निकाल सकते हैं। सिक्स नोट हैं ट्वेंटी के, तो ट्वेंटी सिक्स जब हम करेंगे तो आंसर आएगा वन ट्वेंटी, ठीक है, और वन ट्वेंटी में टू ऐड करेंगे तो वन ट्वेंटी टू इसका आंसर आ जाएगा। तो उसके पास वन ट्वेंटी टू रुपीज़ हैं, सिंबल भी आपको ज़रूर लगाना है। तो ये एक, अ, वर्कशीट थी मैथ्स की, I hope आपके लिए यूज़फुल रही होगी। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में। Thank you so much for watching.